दोस्तो अगर एक लड़की सिकल से भोली भाली और मासूम दिखती है तो इसका मतलब यह नहीं है कि वो अंदर से भी ऐसी है क्योंकि आज के इस मोडन जमाने में जो लड़की जैसा दिखती है वो वैसा होती नहीं और जो जैसी होती है वो वैसी दिखती नहीं ओफिस के लिए घर से निकल जाते हैं तो इनकी गैरहाजरी में शैली अपने लैप्टोप में पौन वीडियोस देखती है और मास्टरबेसन करती है क्योंकि सैली का मानना है कि जो माज़ा मास्टरबेसन करने में है वो सेक्स करने में बिलकुल भी नहीं है और इसी वज़े से आल तक उसने कोलेज में अपना कोई भी बोईफरेंड नहीं बनाया अब एक दिन शैली के घर में एक तरुन नाम के अंकल आते हैं जो शैली के डैड के कोलेज के मित्र होते हैं आप रात को शैली फिर से अपने बैडरूम में मास्टरबेसन कर रही होती है तो यहाँ पर तरुन नाम कल को शैली के कमरे से कुछ सेक्सी वाली आवाजे सुनाई देती है और जब ये शैली के कमरे में चोरी से जहांक कर देखते हैं तो इस सीन को देखकर चोग जाते हैं और दोस्तो फिर क्या तरुन अंकल भी शैली के साथ इसी चीज का गलत फायदा उठाने का प्लान बना लेते हैं पाकी आगे की कहानी कैसी हो सकती है आप लोग इस वैब स्रीज को उल्लू एप पर जाकर देख सकते हैं तो दोस्तो इस स्टोरी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताएं और अगर आप लोग इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं